पाकिस्तान जाएगी टीम लिया या फिर पाकिस्तान से ही छिन जाएगी जैम्पियन्स टॉफिक इमेज बानी आइसीसी ने आखिर क्या फैसला लिया मौझूदा समय में अगर क्रिकेट पैंस का ध्यान किसी चीज़ पर है तो वह है आईसीसी चैम्पियन्स टॉफिक प्रोजार पच्चिस आखिर कहा पाकिस्तान के पूर्फ क्रिकेटर्स जिने हम सही मायनों में लिजेंड्स का दरजा दे सकते हैं उन्होंने भारते टीम को प इस तरह की नौबत आ गई तो आपको बता दें कि पिछले महीं नहीं ICC T20 वर्ल्ड कप 2024 को पेस्ट अडीस और अमेरिका की मेजबानी में करा गया था जहां पर ICC को तकरीबन 167 करोड रुपे का नुकसान हो गया था आपको बता दें कि न्यूवर्क में T20 वर्ल्ड कप के इस नुकसान की भरपाई नहीं कर पाया और ICC को नुकसान तक से नहीं पचा पाया अमेरिका में वर्ल्ड कप को कम विवर्शेप मिली और फैंस को वहां जाने का भी शूरा है अब ऐसे में एक बार फिर ICC किसी ऐसी जहां पर चैंपियन्स टॉफी की मेजवानी करने से बड़ी गाज किर सकती है क्योंकि सबसे जादा पैसा भारत ये दर्शकों से ही मिलता है ऐसे में अगर एक दो देशों ने और पाकिस्तान जाने से मना कर दिया तो हो सकता है कि पाकिस्तान से पूरी की पूरी चैंपियन्स टॉफी के होस्टिंग रैट से छिछिन जाएं द अंधर में बात करती हुए पाकिस्तान के धेजिदवाज हसन अलिय ने कहा कि अगर हम भारत दिखीलने जा सकते हैं तो उनें भी पाकिस्तान आना चाहिए बहुत से लोगों ने कई बार कहा है कि खेल को राजनीती से दूर होना चाहिए इसके अलावा बहुत से भारते खिलाड़ी उने इंटर्व में बोला है कि वो पाकिस्तान में आकर खेलना चाहते हैं इसका मतलब ये है कि टीम तो यहाँ आना चाहती है लेकिन जाहिर है कि उनके पास विचार करने के लिए अपने नीतियां, देश और उनका खुद का बोर्ड है। वहीं हसन अली ने जोड देते हुए ये भी कहा कि भारत की गैर मौझदगी भी पाकिस्तान को टूर्णामेंट की मिजबानी करने से नहीं रोक सकती है। कलब हो कि PCB ने जैंपिन्स टॉफी का अस्थाई शडूल पहले ही ICC को सौंब दिया है। टूर्णामेंट फरवरी और मार्च में होने की उमीद है। या फिर नहीं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को श्ट लाइक और शेर करना ना भूले। साथे हमारे चैनल क्रिकेट केसरी को सब्सक्राइब करें और नॉटिफिकेशन बेल बजाना ना भूले। स्वाएफिकेशन दीरिस को सब्सक्राइब करें गूले को सब्सक्राइब करें और रहीं में वीडियो को स पन्में झान भेरीं और ऐसाला आपको है। और तक नहीं है को औरों मैं हाओको अटासरे स बड़ोहैं uneasy, स्वावरीं झाले च शवासरीं